नमस्कार किसान साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। और आज बात करते हैं इंदौर मंडी के भाव की। 15 नवंबर 2021 को इंदौर मंडी में क्या भाव रहे, आइए देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मक्का की, तो मक्का रहा बारह सौ पैंसठ से पंद्रह सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल और मॉडल भाव रहा चौदह सौ पचास रुपये। सोयाबीन की बात की जाए तो पच्चीस सौ रुपये से पाँच हज़ार आठ सौ रुपये। देसी चना की बात की जाए तो देसी चना रहा अट्ठाईस सौ से पाँच हज़ार दो सौ रुपये। गेहूँ रहा ग्यारह सौ चालीस से बाईस सौ रुपये। डॉलर चना तीन हज़ार से नौ हज़ार दो सौ। मूंग सात हज़ार से सात हज़ार पचपन। बटला चार हज़ार सात सौ से पाँच हज़ार दो सौ। उड़द तीन हज़ार नौ सौ अस्सी से तीन हज़ार नौ सौ पिचासी। लाल मिर्ची रही पच्चीस सौ से आठ हज़ार छः सौ रुपये। सरसों सात हज़ार से सात हज़ार दस रुपये। सब्जी और फल की बात की जाए तो सेब रहा बीस रुपये से सौ रुपये प्रति किलो के हिसाब से, भिंडी दस रुपये से बीस रुपये प्रति किलो के हिसाब से, करेला दस से पच्चीस रुपये, लौकी अस्सी से सोलह रुपये, माफ़ कीजिएगा आठ से सोलह रुपये, बैंगन तीन से आठ रुपये, पत्ता गोभी छः से बारह रुपये, शिमला मिर्च बीस से पचास रुपये, फूल गोभी आठ से पच्चीस रुपये, हरा धनिया बीस से चालीस रुपये, हरी मिर्ची आठ से पंद्रह रुपये, आलू तीन से चौदह रुपये, कद्दू चार से दस रुपये, पालक आठ से पंद्रह और टमाटर रहा बारह से चालीस रुपये प्रति किलो। वहीं अगर बात की जाए प्याज की तो प्याज रहा सुपर में पंद्रह सौ से उन्नीस सौ रुपये, एवरेज हज़ार से चौदह सौ रुपये, गोल्टा माल तेरह सौ से सोलह सौ रुपये, गोल्टी माल नौ सौ से बारह सौ रुपये और छाटन पाँच से आठ रुपये। लहसुन की बात की जाए तो फुल गोला सफ़ेद चार हज़ार आठ सौ रुपये, मोटा देसी तीन हज़ार से तीन हज़ार आठ सौ रुपये, मीडियम लड्डू दो हज़ार से दो हज़ार आठ सौ, बारीक ग्यारह सौ से सोलह सौ रुपये, हल्का माल आठ सौ से चौदह रुपये, चौदह सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बिका। नए आलू की बात की जाए तो सुपर एक्स्ट्रा बारह सौ से तेरह सौ रुपये प्रति क्विंटल, मोटा माल हज़ार से बारह सौ रुपये प्रति क्विंटल, गुल्ला छः सौ से नौ सौ रुपये प्रति क्विंटल के भाव से बिका। तो ये थी इंदौर मंडी भाव की जानकारी। अन्य जानकारी और डेली अपडेट के लिए सब्सक्राइब अवश्य कर लें। धन्यवाद।